Hello everyone, welcome back to my channel Self Care Habit. I hope you all are doing great. तो आज के इस वीडियो में हम दी मिनिमलिस्ट का विटामिन c serum के बारे में बात करेंगे। एज अ बिगनर ये मेरा फर्स्ट विटामिन c serum है एंड इसे मैंने ऑलमोस्ट पूरा ख़त्म करके इसका रिव्यू लेके आई हूँ। तो अगर आप बिगनर हो एंड आपने अभी तक किसी तरह का विटामिन c serum use नहीं किया है तो ये वीडियो आपके लिए है, आपकी सारी कन्फ्यूज़न दूर हो जाएगी और आपको समझ में आ जाएगा कि ये सीरम आपको यूज़ करना चाहिए या नहीं। तो इस वीडियो को मेक श्योर करें कि पूरा ज़रूर देखें एंड अगर आपने अभी तक मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से जाकर सब्सक्राइब करें और वीडियो में आगे बढ़ें। सबसे पहले बात करते हैं इसकी पैकेजिंग की। तो पैकेजिंग इसकी बहुत अच्छी है। ये एक डार्क कलर के ग्लास बॉटल के साथ आती है एंड इसके साथ एक आपको ड्रॉपर भी मिलता है जिससे आप अपना सीरम अप्लाई कर सकते हो। प्राइस की बात करें तो 699 में आपको 30 एम एल प्रोडक्ट मिल रहा है एंड इसकी सेल्फ लाइफ एक साल की है, बट आप इसे ओपन कर लिए हो एंड यूज़ करना स्टार्ट कर चुके हो तो आपको विद इन 6 मंथ आपको इसे यूज़ कर लेना है, बिकॉज़ उसके बाद ये ऑक्सीडाइज होना स्टार्ट हो जाता है। तो मैंने इसे 6 मंथ यूज़ किया है एंड इससे ज़्यादा इसका टाइम हो चुका है, तो मेरा प्रोडक्ट थोड़ा सा ऑक्सीडाइज हो चुका है, तो मैं इसे रिव्यू करने के लिए इसे थोड़ा सा बचा के रखा था। एंड ये, ये आपको ऑफर्स में भी मिलते हैं, तो जब आपको अच्छा खासा ऑफर मिले तभी आप इसे वो बाय करें। बात करते हैं इसकी टेक्सचर की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इसका टेक्सचर एकदम वाटरी है, वाटरी कंसिस्टेंसी है एंड ये एकदम क्लियर वाटर लाइक इसका कलर है, मतलब इस पर कोई भी कलर नहीं है। अगर आपका प्रोडक्ट हल्का सा भी येलो या येलोइश होना स्टार्ट हो जाए तो समझ जाना कि आपका प्रोडक्ट ऑक्सीडाइज होना शुरू हो गया है एंड वो उसके बाद वर्क नहीं करेगा। जैसे कि आप अब मेरा देख सकते हो कि मेरा हल्का येलो हो चुका है, मैं अब इसे यूज़ नहीं करती हूँ, बट ऐसा रिव्यू पर्पस मैंने दिखाने के लिए रखा था कि इसकी कंसिस्टेंसी कितनी अच्छी है। ये आपकी स्किन में बहुत जल्दी ऑब्जर्व हो जाता है with in a minute and आपको एक बहुत बेहतरीन सा ग्लो प्रोवाइड करता है। इसकी इंग्रेडिएंट लिस्ट मैं आपके स्क्रीन पे डाल दूंगी। इसका सबसे पहला इंग्रेडिएंट है centella asiatica leaf water and दूसरा है इथाइल एस्कॉर्बिक एसिड, जो कि विटामिन सी का एक डेरिवेटिव है। यह हाईली पोटेंट नहीं है, जिसकी वजह से जल्दी ऑक्सीडाइज नहीं होता है। अब ये प्रोडक्ट क्लेम क्या करता है वो जान लेते हैं। ये आपकी स्किन को ग्लो प्रोवाइड करने के साथ साथ आपकी स्किन को ब्राइटन अप करता है। ये आपकी स्किन की कोलाजन फॉर्मेशन को बूस्टअप करने में हेल्प करता है और आपकी स्किन में जो भी डार्क स्पॉट है उसे कम करने में आपकी हेल्प करता है। साथ ही साथ जो हमारे स्किन में साइंस ऑफ एजिंग आती है उसके फैक्टर को भी ये कम करता है। अब इसे यूज़ कैसे करना है वो जान लेते हैं। आप इसे मॉर्निंग और इवनिंग दोनों टाइम यूज़ कर सकते हो। तो मॉर्निंग में कैसे यूज़ करना है, आपको फेस वॉश करना है, उसके बाद अगर आप टोनर लगाते हो तो टोनर लगाएं, उसके बाद मैं तो नहीं लगाती, मैं डायरेक्टली ये सीरम यूज़ करती हूँ। उसके बाद moisturiser and then after sunscreen. Sunscreen बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप विटामिन सी यूज़ कर रहे हो। अगर आप सनस्क्रीन नहीं लगाएं तो इसका आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला। और रात में भी आपको ऐसे ही करना, फेस वॉश लगाने के बाद आपको डायरेक्टली ये सीरम लगाना है एंड देन मॉइस्चराइज़र, आपका काम हो गया डन।
मैं अपना personal experience share करती हूँ छः महीने की जर्नी कैसे गुजरी। मतलब छः महीने क्या, मैं छः या सात आठ महीने मंथ बोल सकते हो इसके साथ मेरी जर्नी गुजरी है। तो उस टाइम क्या हुआ था ना, मैं मैं बहुत सारे सीरम्स एक साथ यूज़ कर रही थी, niacinamide, alpha arbutin and vitamin C. अब मुझे नहीं समझ में आ रहा था कि कौन सा सीरम मेरे स्किन पे रिएक्शन दे रहा था कि क्या कर रहा था, मुझे कुछ नहीं समझ में आ रहा था। तो मुझे लगा कि यही रिएक्शन कर रहा है, रिएक्ट मेरे स्किन को सूट नहीं कर रहा विटामिन सी। तो मैंने कुछ वक्त लगाया, उसको छोड़ दिया। फिर मुझे मतलब तब भी मेरे स्किन ठीक नहीं हो रहा था, तो मैंने बोला चिल चिल करो। अब मैंने बोला फिर से मैं विटामिन सी पे जाती हूँ, लेकिन अब मैं कोई product नहीं यूज़ करूँगी उसके अलावा। तो मैं सिर्फ़ और सिर्फ विटामिन सी यूज़ करती थी। और मैं आपको एक यहाँ पर बहुत बड़ा टिप देने वाली हूँ, आपको ये टिप बहुत हेल्पफुल होगा। आपको विटामिन सी अगर आप बिगनर हो, आप स्टार्ट कर रहे हो, और अगर आप बहुत सारे सीरम यूज़ करते हो लेकिन आपको बहुत जल्दी रिएक्शन हो जाता है स्किन पे, बहुत जल्दी रिएक्ट कर जाता है, तो ये टिप आपको बहुत हेल्पफुल होने वाली है। मुझे बहुत हेल्पफुल हुई क्योंकि मैं मुझे बहुत सारे सीरम बहुत रिएक्ट किए हैं। तो अब मैं जो रूल फॉलो करती हूँ ना, उससे मेरी हर सीरम मेरे पे सूट कर रहा है। अब तक मैंने जितनी सीरम अब लगाती हूँ तो सब मुझ पर सूट करता है। वो कैसा है मैं अब आपको बताती हूँ। तो आपको कैसे यूज़ करना है, आपको सिर्फ एक ड्रॉप यूज़ करना है। हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, सिर्फ और सिर्फ एक ड्रॉप। अब आप बोलोगे एक ड्रॉप से कैसे पूरे फेस में लगेगा, लगेगा नहीं लगेगा वो मैं नहीं जानती हूँ। आपको सिर्फ एक ड्रॉप यूज़ करना है और दो वीक तक यूज़ करना है। अगर आपको कोई भी product जल्दी सूट नहीं करता है तो ये चीज़ आप लगा के करके देखिए, इससे आपका स्किन उस चीज़ को अडेप्ट कर लेगा एंड धीरे धीरे आपको वो सूट करेगा। कम जितना कम लगाओगे ना उतना ही फ़ायदा होगा। मैंने देखा है एक ड्रॉप से भी फ़ायदा होता है। मैंने ये नहीं, बहुत सारे product पे ये चीज़ करके देखा है कि सिर्फ और सिर्फ आप एक ड्रॉप लगाइए, बस थोड़ा दिन तक लगाइए। आप सोचेंगे एक ड्रॉप लगा रहे हैं और दो दिन में आपका स्किन ग्लो करेगा, सारे दाग धब्बे दूर हो जाएंगे, ऐसे कुछ नहीं होगा। बस दो वीक देखिए एंड ख़ुद आप मुझे कमेंट करेंगे कि यार क्या बता दिया, बहुत अच्छी चीज़ बताई है। तो ये फॉलो करें, उसके बाद धीरे धीरे आप बढ़ा सकते हैं। और एक मंथ यूज़ करने के बाद आप दो तीन ड्रॉप जितना आप लगाना चाहें लगा सकते हैं। वैसे आपको जितने भी सीरम्स हैं वो एक अच्छा टिप देती हूँ, वो जितने कम लगाइएगा उतना फ़ायदा ज़्यादा करेगा। तो इस सीरम की बात करें तो ये आपको ग्लो प्रोवाइड करता है, सच में आपको ग्लो प्रोवाइड करेगा। दूसरा, आपके स्किन को ब्राइटन अप करेगा। तीसरा, डार्क स्पॉट की बात करें तो वो उतना वर्क नहीं करता है, कम करता है, लेकिन आप इसके अल्फ़ा आर्बुटिन यूज़ कर रहे हैं साथ में, तब आपके डार्क स्पॉट तो कोई चांस ही नहीं उसे रुकने का, उसको तो जाना ही हंड्रेड परसेंट। तो ओवरऑल ये product मुझे बहुत अच्छा लगा एंड डेफिनेटली इन फ्यूचर मैं इसे दोबारा से रिपर्चेस करूँगी क्योंकि ये मुझे सूट भी कर गया। एंड जितना भी आप विटामिन सी का इसमें जो हम लोग फ़ायदे ढूंढते हैं आपको सब मिल जाएगा। आपकी स्किन को ग्लो प्रोवाइड करेगा, ब्राइटन अप करेगा, बहुत लाइट कंसिस्टेंसी है। तो ओवरऑल ये बहुत ऑसम product है, तो आप बिगिनर हो तो आप इसे डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें और मेरे channel को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।